मेरा नाम जहानवी है और यह मेरी फ्रेंज है कौशिकी और वैशनवी हम लोग यहां मंदर में हर साल आते हैं और यहां पर बहुत अच्छा से दिवाली बनाई जाती है हम लोग सब बाहर पढ़ते हैं वो पूने पढ़ती हैं मैं डेली पढ़ती हूँ और वहां के कंपेरिटिवली बहुत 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 अच्छी तरीके से यहां दिवाली मनाई जाती है एक पूरे कंट्री को रिप्रेजन करते हुए बहुत बहुत अच्छी तरीके से मनाई जाती है दिली और पूने में comparatively वहाँ पर तो शायद लोगों को पता भी नी चलता कि इस दिन दिवाली चली गई दशेरा चला गया लेकिन यहाँ का अगर आप देखेंगे यहाँ पर रांगोली और बाकी सारी चीजे इतनी अच्छी तरह किसे लगता है कि कोई फेस्टिवर है लोग आते हैं बहुत अच्छा से सेलिबरेट होता है बहुत ही अच्छा लगता है मैं यहाँ की खुबसूर्ती को देखके बहुत प्रसंद हुई हूँ यहाँ पर बुद्ध की रांगोली है देश की रांगोली और नत रांगोलीयों का प्रयोग किया गया मेरा नाम मोनिका जैन है मेरा नाम रतने जैन हम काफी सालों से गात्री मंदीर की दिपावली के दिन यहाँ पर आते हूं यहाँ पर बहुत ही अच्छा लगता है काफी शांती है और यहाँ पर जो दी सजाते हैं वो बहुत ही वो संदर लगता है आपर देर सारे दी एक साथ संदर सी रांगोली बहुत ही प्यारी बनती है यहाँ और पॉलीशन विल्कुल निह रहता है विल्कुल शांती रहती है यहाँ पठा के निकूठते मेरा नाम राहूल गुपता है, मैं सेंद्वा का निवासी हूँ नहां की दिवाली पूरे सेंद्वा ही नहीं, बलकि पूरे मध्यपदेश या पूरे भारत की मैं कहूं एक अनोठी दिपावली होती है, जो की परियावरन, जागरुकता और परियावरन को सहजने का संकेत हम सभी को देती है अन्य जगा भी रांगोली वगरा और भी का कलाकारी वगरा होती है, पर हैं पर जिस प्रकार से है, वो अपने आप में अभिरपूर्ण है मेरा नाम युकता वर्मा और यह मेरी भैने, इसका नाम पुमिका वर्मा और यह में ममा मेरा पर बहुत साही चीज़े देखिए, रांगोली, दिया कंपेटिशन, बहुत साही चीज़े देखिए, बहुत अच्छा सजावा है यह माता जी भी बहुत सुंदर है, बूत जी भी बने वी है, रांगोली, सजावा भी बहुत अच्छा है, लक्ष्मी माता बहुत साई चीज़े हैं, मैं बहुत देखे हैं मैं बहुत अच्छा लगा, और यहाँ पर है ना सब कुछ हर साल नया देखने के लिए मिलता है मैं सेंदवा से भगबती दिलिपकान उनको बोल रही हूँ, आज हम यहाँ गायत्री मंदिर पर आये हैं, दर्शन करने के लिए हमारी हाँ दिपोस सब बहुत जोड़शोर से मनाया जाता है मेरा नाम विश्वास मनलूई है जैसे गायत्री परिवार में यह लोग बताते हैं कि प्रदुसन प्री बिल्कुल साथवीक तरीके से यह दिपॉली मनाई जाता है नमसकार, मैं डॉक्टर गिरिश करनुग सेंद्वा से पृतिवर्षी के तरह हम इस वर्ष भी सेंद्वा गयत्री शक्ति पेट में दिवाली मनाने आया है और निश्वत रूप से यह प्रयास गयतर शक्तिपेट का अद्भूत प्रयास से परंपरिक रंग दियों सत्योहर मैना जाता है और इको फ्रेंडली दिवाली जिस तरह से गयतर शक्तिपेट का प्रयास है कि इको फ्रेंडली दिवाली मनना चाहिए पांच हजार दिये जलाए जाते हैं, एक आर्मी वालों के नाम, जवान के नाम, जो हमारे देश की रक्षा करना है एक किसानों के लिए, हर साल की तरह यहाँ पर बहुत ही आप जो से देख सकते हैं, सुसजित बहुत ही महनत के साथ, लगन के साथ, यहाँ पर रंगोलिया बनाई जाती है मेरा नाम आदेश शकरवाले, नहीं हाँ, गाहितरी मंदीर में रंगोलिया और लक्षमी गाहितरी माता का दर्शन करा और गोचारी रंगोलिया देखी मैंने यहाँ पर बहुत चाहितरी देखी, जैसे रंगोली में बुद्ध जी का बहुत प्यारा फेस बनाया था, संस्कार फेर्टी की रंगोली बहुत अच्छी बनाई थी मेरा नाम वीजय परवाल है, तो यहाँ पर मुझे बिल्कुल गढ़ जैसा लगता है और में मतलब मन से सिद्धार्ट गोतम बुद्ध तथा अपो दीपो भाव, अपना दीपक खुद बनो और इस दीवाली पर हम सभी को यह सोचना चाहिए कि हम अपना दीपक जिन्दगी में खुद बने Hi, I am Bhaskar Upta, we have seen there is a lot of difference outside in Diwali festival and inside this Gayatri Dham where we have seen lot of difference as per the pollution wise if you will see outside there is a lot of pollution but inside this Gayatri Dham there is no any pollution because of there is no any crackers and all these things and here if you will see there is lot of Rona kind of by giving some lighting and all this by achieving by Rangoli and all Adiyatmik Shakti जो यहाँ पे होती है उसकी जो energy positive energy हमें यहाँ के मिलती है उससे हमें मन्त को बहुत संदुष्टी होती है बहुत अच्छा लगता है मेरा नाम प्राचि पलिवाल है और मेरे भाई का नाम हर्श पलिवाल है और हम हमारे ममे पापा के साथ यहाँ पे आये थे और हमने बुद्ध भगवान की रांगोली देखी थी और भारत का नक्षा देखा था और यहांकी सजावट भी बहुत अच्छी थी मेरा नाम श्रीम दुबे मेरे फिफ्ट क्लास में पढ़ती हूँ बुद्ध भगवान बने हूँ है वो भी बुद्ध अच्छे मेरा नाम है विध्यकुन चिंटर नाइशनल स्कूल ने पढ़ती हूँ छोटा छोटा बच्छे भी डांगोली देखने आये हैं मेरा नाम रिचन गुपता है यह मेरी छोटी बहर है इसका नाम तनुश्री गुपता है हम यहाँ पर दिवाली मराने आये हैं पापा के साथ और रंगोली यहाँ पर बहुत अच्छी बनती है हम लोगों ने बाहर बारत का नक्षा देखा फिर अभी अंदर माता के दर्शन करे और फिर अभी यहाँ पर रंगोली बहुत बड़ी बनती है हर साल बनती है मुझे यहां पर बहुत अच्छा लगा, यह मंदीर बहुत अच्छा है, यहां की रांगोली भी बहुत अच्छी बनती है मानस यहने मैं क्लास 7 पर पड़ता हूँ और यहां कर मैं रांगोली देखी, दर्शन करें और यह अपने बहुत अच्छा है यहां पर स्वर्ग के अनुभूती है बहुत अच्छा लगता है इतने सुर्ग से लगता है बहुत शान्ती मिलती, बहुत सुन्दर रांगोलिया होती है और बहुत अच्छा लगता है मन को देखके मेरा नाम डॉक्टर अश्विन जैन है और ये मेरे वाइब है डॉक्टर दिपाली जैन और ये है मेरी बेटी महर शुही जैन गायतरी परिवार एक अलग ही तरीके से एक राष्ट्र भक्ती की भावना से दिपाली को मनाते आया है जिसे इस वर्ष भी हम लोग देख रहे हैं कि यहां पर भारत मदा का नक्षा बनाया गया है भारत का नक्षा बनाया गया है रांगोली के रूप में साथ ही बुद्ध रखवान की प्रतीमा की भी मुद्ध रांगोली बनाई गई है जो कि अपने आप में की विशेश है मैं शुपी जेन मैं यहां की रांगोली बहुत अच्छी लगी है सबको मेरी तरप से हैपी जिपाली दियों का यहां पर जो अरिजमेंट है जिस तरह से करा हुआ है डेकोरेशन है वो काफी एकदम पीसफूल हो और एकदम बहुत अच्छा लगता है मेरा नाम रुपाली गोरे है और जब से शादी हुई हर साल में दिवाली पर यहां पर आती हूं मंदीर में यहां का जो वातावर ने मन को बहुत प्रसंद कर देता है यहां का जो दिये लगाते है जो दीपो सब है वो बहुत ही मंगल में मंगल कारी है मेरा नाम पुनम जεν है, मैं हर साल धिवाली देखने आता हूँ, हमारे गायत्री परिवार की यहां पर स्पेशल दिवाली होती है यहां पर रंगोली बिलकुल केमिकल रही कलर से रंगोली बनाई जाती है और काफी बढ़िया कर्यर से इस मंदिर, राज राजशवर मंदिर गायत्री मंदिर को काफी अच्छे तरीके से सजाया जाता है गायत्री मंदिर मनाना हमारे खास दिवाली मनाने कर जैसा लगता कि यह दिवाली मनाई है मेरा राब रुचिता जैन है और रंगोली यहां का मोहौल यहां आने के बाद तो कोई इंसान एक घंडे से पहले तो जाई नहीं सकता यहां का मोहौल है शांती मिलती है और बहुत अच्छे से रखा हुआ है काहितरी मंदिर में तो इसी दिवाली तो मैंने आज तक कहीं देखी नहीं और जो रंगोली और यहां का तेवार बनाने जाते हैं कहीं भी नहीं देखने मिलते हैं